नमस्कार। आज हम बात करेंगे केतु जब चौथे भाव में बैठे हों तो क्या फल देते हैं। जैसा कि हम जानते हैं, आप मेरी वीडियोस को चेक कर लो, एक बार दोबारा देख लो उन्हें। जो चौथा भाव है वो रिलेट करता है ज़मीन से जुड़ी हुई प्रॉपर्टी से, माता से, कुटुंब, लार्जर फैमिली, उसको रिलेट करता है और रिलेट करता है व्यक्ति के को घर से मिलने वाले सुख से। तो जहाँ केतु चौथे भाव में बैठे हों वहाँ पे जो है उपद्रव क्रिएट करने की क्षमता रखते हैं वो। केतु जो है वो पाप ग्रह हैं। यद्यपि केतु के बहुत सारे स्वरूप होते हैं, अलग-अलग समय पे अलग-अलग दृष्टियों के अनुसार वो अलग-अलग फल देते रहते हैं, परंतु फिर भी अगर हम सामान्य रूप में देखें तो यदि केतु जो है चौथे भाव में बैठे हों तो व्यक्ति का जो प्रारंभिक कुटुंब से जुड़ा हुआ जीवन होता है वो बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव लिया हुआ जीवन होता है। कुटुंब में बहुत तरह के कलह रहते हैं, तनाव रहते हैं, इस तरह की खींचातानी रहती है कि व्यक्ति जो है अपने प्रारंभिक जीवन में कुटुंब का सपोर्ट, कुटुंब का सुख नहीं पा पाता। केतु जब चौथे भाव में बैठे होते हैं तो उनकी दृष्टि जो है वो दो स्थान पे जाती है। एक तो जाती है अष्टम स्थान पे, दूसरी जाती है बारहवें भाव में। क्योंकि इन दो भाव में जो है वो दृष्टि जाती है तो व्यक्ति को कहीं ना कहीं आध्यात्मिक भी बना देते हैं ये, और बहुत ज़्यादा अलग तरह से विचार करने की क्षमता दे देते हैं। केतु जो है वो एक अलग ही स्वरूप वाले ग्रह हैं, ये बहुत स्ट्रॉन्ग रिजल्ट्स देते हैं और चौथे भाव में बैठे हुए व्यक्ति को इतनी प्रॉब्लम्स देते हैं कि वो व्यक्ति किसी और ही दुनिया के बारे में, बाकी जो आगे वाली दुनिया है उसके बारे में, स्पिरिचुअलिटी के बारे में, अध्यात्म के बारे में, धर्म के बारे में ज़्यादा सोचना शुरू कर देता है। इसी तरह से उसकी बुद्धि क्योंकि बिल्कुल अलग तरह से चीज़ों को देखती है, अलग तरह से वो परेशानियों में से गुजरता है, तो वो ऐसी क्षमता प्राप्त कर लेता है कि वो बिल्कुल नई चीज़ों की खोज कर पाता है। उसकी बुद्धि जो है वो अलग तरह से काम करती है और बहुत कंट्रोल्ड वे से अपने आप को प्रोजेक्ट करने की क्षमता उसके अंदर आ जाती है। ये सब चीज़ें जो हैं केतु चौथे भाव में बैठे हुए देते हैं।
परंतु अगर इन केतु के ऊपर बृहस्पति की दृष्टि हो तो सभी फल जो है वो बदलने शुरू हो जाते हैं। अगर केतु के ऊपर बृहस्पति की दृष्टि होगी तो व्यक्ति जो है उसके जो ऐसे एक्सट्रीम रिजल्ट्स मैंने आपको बताए वो कहीं ना कहीं माइल्ड हो जाएंगे। और अगर इस पे तीसरी दृष्टि जो है वो शनि की आ जाएगी तो जो व्यक्ति है उसकी ये जो सब परेशानियां मैंने आपको बताई ये और ज़्यादा बढ़ जाएंगी, मैग्नीफाई हो जाएंगी। और अगर बाकी कोई दृष्टि शनि की है, जैसे सातवीं दृष्टि है या दसवीं दृष्टि है, तो थोड़ा सा ही फर्क पड़ता है। लेकिन तीसरी दृष्टि जो है वो बहुत बड़े रूप से इसको नेगेटिव रूप में ला के सामने खड़ा कर देती है। केतु जो है इनकी पोजीशनिंग चार्ट में हमेशा बहुत इंपॉर्टेंट होती है और किसी भी व्यक्ति का जो पूरा आवरण है, जो उसका पूरा व्यक्तित्व है, जो उसकी पूरी सोच है, जो उसका पूरा इंसान वो आपको सामने दिखता है, वो सब केतु का उसके ऊपर एक जो है बहुत बड़ा रोल होता है। इसलिए केतु एक बहुत इम्पोर्टेंट प्लेनेट है।
जेमस्टोन्स मतलब खन्ना जेम्स।